शिक्षा विकास रोजगार का है अवसर, स्वरोजगार का हर युवा बनेगा हुनरमंद। आगे बढ़ रहा है झारखंड, सुनहरे भविष्य का निर्माण हो रहा है, ऐतिहासिक नए दौर का उदय हो रहा है। नई सोच है, नई हवाएं, होंगी पूरी आशाएं। ये है नई दिशाएं, नई दिशाएं, ये है नई दिशाएं, नई दिशाएं।
जोहार, नई दिशा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ निधि कुमारी। बच्चे राष्ट्र का भविष्य होते हैं। अगर हमें समझना है कि किसी समाज में विकास का स्तर क्या है तो ज़रूरी है कि हम इस बात पर ध्यान दें कि वहाँ जो बच्चे हैं उनके साथ किस तरह का व्यवहार हो रहा है या फिर उनकी डेवलपमेंट के लिए कैसे काम किए जा रहे हैं। अगर हम खासकर अपने राज्य झारखंड की बात करें तो बच्चों से संबंधित सामाजिक समस्याएं हमेशा से हमारे राज्य के लिए एक चुनौती रही है, फिर चाहे वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो, चाइल्ड लेबर या फिर मैलन्यूट्रिशन। लेकिन अगर समस्याएं हैं तो उसके साथ ही हमारे समाज में ऐसे लोग हैं, ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो निरंतर रूप से और निस्वार्थ भाव से काम कर रहे हैं, इस क्षेत्र में बच्चों को एक बेहतर फ्यूचर देने के लिए काम कर रहे हैं। आज हमारे साथ स्टूडियो में एक ऐसे ही खास मेहमान मौजूद हैं जो बीते कुछ वर्षों से बच्चों तक क्वालिटी एजुकेशन पहुंचाने के लिए काम कर रहे हैं और साथ ही उनके सर्वांगीण विकास के लिए भी लगातार रूप से काम कर रहे हैं। हम अपने स्टूडियो में स्वागत करना चाहेंगे एजुकेशनिस्ट मिस्टर चंदन सिंह का।
नमस्कार।
चंदन, हम आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
आ, सबसे पहले तो हम चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि आपका जो ये सफ़र रहा है, ये बच्चों के शिक्षा को लेकर या फिर ख़ास तौर से क्वालिटी एजुकेशन हर स्तर के बच्चों तक पहुंचे, इसकी शुरुआत कैसे हुई?
तो इसकी शुरुआत निधि हम लोगों ने 2007 में प्रतिज्ञा नाम की एक संस्था शुरू की थी और 40 बच्चों को पढ़ाने का हमने शुरुआत किया था जगन्नाथपुर बस्ती से।
हम्म।
ये वैसे बच्चे थे जो किसी कारणों से स्कूल से छूट चुके थे, ड्रॉप आउट हो चुके, जिनको हम कहते हैं ड्रॉप आउट हो चुके थे।
हम्म।
इन बच्चों को आइडेंटिफाई करके उनको अलग अलग स्कूलों से जोड़ने की कोशिश की हमने, चाहे वो सरकारी स्कूल हो चाहे वो गैर सरकारी स्कूल हो, जो भी उन स्कूल उनके घर के पास था उनको जोड़ने की कोशिश की। तो जगन्नाथपुर की बस्ती से हम लोगों ने शुरुआत किया। उन 40 बच्चों के साथ साथ हम लोगों ने जब एक साल बीत गए 2007 के बाद 2008 में हमने ये रियलाइज़ किया कि क्वालिटी एजुकेशन जो है वो सिर्फ विद्यालय या सरकार का सिर्फ काम नहीं है, इसमें समाज का बहुत बड़ा हिस्सा इसमें रोल प्ले करता है।
हम्म। बिल्कुल।
तो समाज को हम लोगों ने कैसे इन्वॉल्व करना चाहिए, समाज के समाज में खासकर हम परिवार की बात कर रहे हैं, बच्चों के परिवार वाले किस तरह से अपने बच्चों की शिक्षा और आसपास के लोगों की शिक्षा को कैसे देख सकते हैं, कैसे ध्यान दे सकते हैं, उस पर कैसे हिस्सेदारी दे सकते हैं, उस पर कैसे जिम्मेदारी उठा सकते हैं।
हम्म।
तो ये आ, हम लोगों ने वहाँ से शुरुआत की 2007 और 8 से हम लोग ये कह सकते हैं।
हम्म। तो मतलब आपके लिए क्या कुछ प्रेरणा रही कि इस क्षेत्र में बच्चों के लिए काम करना है? आपने कैसे मन बनाया?
आ, इसका तो सीधा जवाब यह है कि अभाव जो होता है वो आपको बताता है कि आप कैसे आगे क्या करना चाहिए, प्रेरणा कहाँ से मिलती है।
हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ।
तो जिस जगह से मैं और हमारे टीम के जो लोग हैं, प्रतिज्ञा के जो टीम के लोग हैं, वो जिस जगह से आते हैं, उन्होंने बहुत सारे हम लोगों ने अभाव देखे हैं।
हुँ, हुँ।
और अभाव खास करके शिक्षा की बात करें तो हमने ये महसूस भी किया, हमने देखा भी है कि अगर किसी परिवार में शिक्षा ना हो रही हो, प्रॉपर शिक्षा नहीं हो, क्वालिटी एजुकेशन जिसकी हम बात कर रहे हैं वो नहीं है, और या किसी कारण से बच्चे शिक्षा से ड्रॉप आउट हो जा रहे हैं, या किसी कारण से परिवार, माँ बाप बच्चों की शिक्षा पर ध्यान नहीं दे पा रहे, तो उस परिवार की या उस समाज की क्या स्थिति होती है उसको हमने देखा और महसूस किया है।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ।
तो ये एक हमारे लिए प्रेरणा का स्रोत था कि हम कैसे जो हमने बचपन में देखा है, हमारे आसपास देखा, हमारे दोस्तों के साथ देखा है, हमारे हम खुद के परिवार में देखा है कि अगर शिक्षा प्रॉपर नहीं हो पाई, लोगों ने कंप्लीट नहीं कर पाए, लोगों ने उन शिक्षा, जहाँ तक स्कूली शिक्षा की बात है वो नहीं कंप्लीट कर पाए, तो क्या नुकसान उनको उठाना पड़ता है, और एक ये इंडिविजुअल नुकसान कैसे समाज को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाता है, या समाज पर कैसे जो विकास जिसकी आप बात कर रहे थे विकास नहीं हो पाती है, वो वो उसमें कैसे एक बड़ा पत्थर बन जाता है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल, मतलब एक फ़र्स्ट हैंड एक्सपीरियंस रहा आपका जिसको ये क जिसमें आपको मदद मिली इस चीज़ को समझने में।
जी।
अभी अ, जैसा कि आपने कहा कि आप लोग बीते कई वर्षों से काम कर रहे हैं, वर्तमान में क्या कुछ ऐसे प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं, कुछ अभियान चलाए जा रहे हैं बच्चों के एजुकेशन को लेके या फिर उनके ओवरऑल डेवलपमेंट को लेकर?
जी, तो प्रतिज्ञा में हम तीन तरह का प्रोग्राम जनरली करते हैं। पहला प्रोग्राम जो है बच्चों को शिक्षा से जोड़ने की, जिसका नाम एक्सेस टू एजुकेशन है, जिसमें हमारी कोशिश ये रहती है कि बच्चे जिस भी क्षेत्र के हों और जिस भी जगह से हों, जिस भी क्लास, कास्ट, डिफरेंस, रिलीजन, किसी किसी भी धर्म से हों या किसी भी जाति से हों, उनको उनके आसपास के जो भी जो भी विद्यालय उनके आसपास है, जहाँ भी, चाहे वो प्राइवेट है चाहे वो सरकारी है, किसी भी तरह का विद्यालय है, उस विद्यालय से उसको जोड़ा जाए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
इसमें हम बच्चों को स्कॉलरशिप भी देने की कोशिश करते हैं। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो बहुत मेरिटियस होते हैं और जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई कर रहे होते हैं और किसी किसी कारणों से, जैसे कोई कोरोना के टाइम में बहुत सारे बच्चों ने बच्चों के बच्चों ने अपने माता या पिता या दोनों को खोया है, तो हम किसी तरह से उनको स्कॉलरशिप के माध्यम से उस स्कूल में कंटिन्यू कराने की कोशिश कर रहे हैं।
बिल्कुल। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये एक पहला प्रोग्राम है जिसमें हमारी पूरी कोशिश है कि बच्चे स्कूल तक जुड़े रहें।
हुँ।
दूसरा प्रोग्राम है सृजन बचपन नाम का एक प्रोग्राम है, जिसको हम सृजन मतलब बच्चों की जो बचपना है उसको सृजन करने की कोशिश करते हैं, जिसमें बच्चों को life skills education, financial education, health education and legal education, और वो भी एक कम्युनिटी लर्निंग स्पेस में, जो ये स्कूल में नहीं होता, ये हम लोग कम्युनिटीज़ में जाकर बस्तियों में, गाँव में, जहाँ पर कम्युनिटी स्पेस क्रिएट करते हैं, वहाँ पर बच्चे आते हैं और वहाँ पर हम बच्चों को ये सारी एजुकेशन से रूबरू कराने की कोशिश करते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और तीसरा जो हमारा प्रोग्राम है युवा नाम का, जिसमें हम कोशिश करते हैं कि जो बदलाव हम समाज में लेके आने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमें ये महसूस होता है कि ऐसी ज़रूरत, ऐसा प्लेटफॉर्म होना सभी को सभी लोग जो युवा हैं उनको लगता है कि हमारे हम शायद समाज के लिए कुछ कर पाते पर कई बार वो दिशा नहीं मिल पाती है, कई बार वो समझ नहीं मिल पाती कि हम कैसे आगे जाएँ, क्या करें, क्या बहुत मन करता है कि हम जाए समाज में कुछ समाज का भलाई करते हैं, पर ये कैसे करें ये पता नहीं होता है।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, बिल्कुल।
तो हम युवा के अंदर हम लोगों तक रीच आउट करते हैं, कॉलेज के यूथ के साथ रीच आउट करते हैं, गाँव के यूथ के साथ रीच आउट करते हैं और उनको बताते हैं कि आप अपने दिन के एक घंटे दो घंटे में जो वॉलंटरिज्म है वो करें और समाज में जो बदलाव लाने की आपकी इच्छा है उसमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
और इसमें आपको अपनी पढ़ाई छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, इसमें आपके अपने सपने छोड़ने की ज़रूरत नहीं है।
हुँ, हुँ।
अगर कोई यूपीएससी क्लियर करना चाहता है, कोई जेपीएससी क्लियर करना चाहता है और उस दौरान भी वो अपने दिन के एक घंटे में किसी भी कम्युनिटी लर्निंग सेंटर में जाकर, चाहे वो प्रतिज्ञा के साथ हो या और कोई भी सामाजिक संस्थान है उसके साथ मिलकर वो ये काम कर सकते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये तीन प्रोग्राम बेसिकली हम लोग रन करते हैं,
बिल्कुल, मतलब बच्चे के सिर्फ़ एजुकेशन पे नहीं बल्कि ओवरऑल डेवलपमेंट पे यहाँ पर काम किया जा रहा है।
ओवरऑल डेवलपमेंट करते हैं।
बिल्कुल। अम, जैसे अगर हम अभी कोविड की बात कर रहे थे तो 2019 में जब कोविड हिट हुआ तो एजुकेशन तो चलिए बहुत अफ़ेक्ट हुआ इस फ़ी पूरे फ़ील्ड को, लेकिन उससे भी ज़्यादा अफ़ेक्टेड हुए जो पॉवर्टी लाइन से नीचे के जो बच्चे हैं, क्योंकि उनके पास फ़ोन नहीं है, स्मार्टफ़ोन्स नहीं है, तो एजुकेशन का बिल्कुल एक्सेस ही ख़त्म हो गया। उन तक उनको किस तरीके से हैम्पर किया इस कोविड के सिचुएशन ने और आपका क्या कुछ कंट्रीब्यूशन रहा उस वक़्त में?
तो एक तो ये बात आपने कोविड की कही है, ये बहुत मतलब ज़रूरी है हम सबको समझना कि कोविड ने बहुत सारी चीज़ें हमसे छीनी और बहुत सारी चीज़ें हम सबको दी, जिसमें जो एक नई चीज़ जो कोविड ने हमें दी है, जिससे अभी शिक्षा जगत में लोग जूझ रहे हैं, वो है डिजिटल डिवाइड।
बिल्कुल। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
जो आपने बात कही कि कुछ लोगों के पास, कुछ बच्चों के पास टैब या मोबाइल फ़ोन है जिससे वो अपनी पढ़ाई को जारी रख सकते हैं, पर बहुत बड़ा संख्या, खासकर झारखंड जैसे राज्य में बहुत बड़ा संख्या है, बहुत बड़ा तबका है जिनके पास ना तो टैब ना तो मोबाइल, और अगर ये सब कुछ है भी तो इंटरनेट की सुविधा नहीं है, और अगर ये सब कुछ है तो इंटरनेट रिचार्ज करने की सुविधा नहीं है।
हुँ। बिल्कुल। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, बिल्कुल। हुँ, हुँ।
तो ये एक बहुत बड़ा गैप हमने महसूस किया। हमारे हमारे चूँकि हमारा ज़्यादातर काम जो होता है रूरल एरिया में होता है, रूरल और सेमी अर्बन एरिया में होता है, तो हमने ये महसूस किया कि बच्चों के पास ये डिजिटल डिवाइड, ये जो इनइक्वलिटी हम कहते हैं, असमानता कहते हैं, ये असमानता शिक्षा में काफ़ी बड़ी है।
हुँ, हुँ, हुँ।
और ये कोरोना के आने के बाद, कोरोना के टाइम में, पैंडमिक के टाइम में ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। तो हमने कोशिश किया इसको थोड़ी थोड़ा इसमें कम करने की कोशिश की हम लोगों ने। तो हमारे जैसे रूरल एरिया हमारा है, खूंटी ज़िला में हम लोग कर्रा के ब्लॉक में काम करते हैं, तो वहाँ हम लोगों ने गाँव के स्तर पर कैसे हम हम लोगों ने जैसे रीडिंग हैंडआउट्स प्रिपेयर कर पाना, पढ़ कुछ गेस्ट पेपर दे पाना, वो प्रिंट आउट करके समय समय पर बच्चों के साथ पहुंचा देना ताकि आप इसे पढ़ें और कोई एक गांव का ही वॉलंटियर है उसे कलेक्ट करे, चेक करे, वापस करे, ताकि बच्चे किसी प्रकार से शिक्षा से जुड़े रहें।
अच्छा। हुँ, हुँ।
इसकी बहुत अच्छी एक शुरुआत हुई थी चंदापारा गाँव से।
हुँ, हुँ।
चंदापारा गाँव में हम लोगों ने पूरे कोविड प्रोटोकॉल को मेंटेन करते हुए एक गांव के सामने एक बड़े मैदान में सारे बच्चे इकट्ठा हो जाते थे सुबह, तीन तीन चार चार फीट की दूरी पर बैठ जाते थे और उन्हीं में से पीयर लर्निंग की तो एक बड़ा बच्चा जो है दसवीं क्लास का बच्चा नौवीं क्लास के बच्चे को पढ़ा रहा है, नौवीं क्लास का बच्चा आठवीं क्लास के बच्चे को, बच्चे की जो समस्या है उसको हल करने की कोशिश कर रहा है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा। हुँ, हुँ।
तो ताकि मसला यह था कि हम किसी तरह से बच्चों को शिक्षा से जोड़े रहें, ताकि वो दो साल जुड़ जाएँ, ताकि जब भी स्कूल खुलेगी तो विद्यालय में जब वो जा रहे हों तो वो एक गैप जो है जितना बड़ा है उसको हम थोड़ा कम कर पाएँ।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ।
तो इस तरह की कंट्रीब्यूशन हम लोगों ने शिक्षा के क्षेत्र में करने की कोशिश की।
हुँ, हुँ।
हमारे कम्युनिटी लर्निंग सेंटर, सरकार ने भी बहुत अच्छा एक पहल शुरू किया था उस वक्त, जिसको मोहल्ला क्लास के नाम से जाना जाता है।
हुँ, हुँ।
तो हम लोगों ने वो मोहल्ला क्लास में कैसे आ, सरकार को सहयोग कर सकते हैं उसको चलाने की, जो हमारे पुराने अनुभव थे कम्युनिटी लर्निंग सेंटर्स को चलाने के, उसका इस्तेमाल करते हुए हम लोगों ने जगन्नाथपुर बस्ती में हम लोगों ने मोहल्ला क्लासेस चलाए, कर्रा में मोहल्ला क्लासेस चलाए, ओरमांझी में मोहल्ला क्लासेस चलाए जो रांची ज़िले के अंदर आते हैं। और भी बहुत सारे संस्थाएँ थी जिन्होंने हमसे पूछा कि आप कैसे काम कर रहे हैं मोहल्ला क्लासेस को लेकर, वो कैसे कर सकते हैं और कम्युनिटी कैसे इसमें रोल प्ले कर सकती है, गाँव के जो युवक हैं जो कॉलेज पास आउट हैं या कॉलेज में हैं वो कैसे इसमें रोल प्ले कर सकते हैं।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ।
तो उनकी मदद से हम लोगों ने ये गैप को कम करने की कोशिश की।
बिल्कुल। अभी थोड़ी देर पहले आप लाइफ़ स्किल्स की बात कर रहे थे कि बच्चों को लाइफ़ स्किल्स एजुकेशन दी जाती है। कहीं न कहीं हमारे एजुकेशन सिस्टम में ये हमेशा से गैप रहा है कि हम किताबी चीज़ें बच्चों को पढ़ा देते हैं, लेकिन लाइफ़ स्किल्स जो हैं, जो कि आगे चल ज चलकर एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकती है अ, वो हम उनको एजुकेट नहीं कर पाते हैं। तो किस तरीके से बच्चों को यहाँ पे लाइफ़ स्किल्स की टीचिंग्स दी जा रही है, उसकी शिक्षा किस तरीके से बच्चों को दी जा रही है?
तो लाइफ स्किल्स का जो हमारे पास जो है प्रतिज्ञा ने जो है लाइफ स्किल्स पे 2007 से काम किया है।
हुँ, हुँ।
और 2007 में 2007 के पहले, काफ़ी पहले वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक अपनी स्टडी जारी की थी।
हुँ, हुँ।
अपनी स्टडी में उन्होंने कहा था कि जो भी बच्चे हैं उनको 10 लाइफ स्किल्स ट्रेट्स आने चाहिए जिससे उनकी ज़िंदगी अच्छी हो सकती है।
हुँ, हुँ।
उन 10 लाइफ स्किल्स ट्रेट्स में कुछ ऐसे critical thinking, self awareness, decision making, ऐसी कुछ चीज़ें थी।
बिल्कुल, हुँ।
तो हम लोगों ने, हमारे कुछ साथी थे Tata Institute of Social Sciences Mumbai से, उनके साथ मिलकर हम लोगों ने एक मॉड्यूल प्रिपेयर किया जो ये सारे 10 लाइफ स्किल्स ट्रेट्स पर बातचीत करती है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और हम क्या करते हैं, हम इस, हमने अभी जो हाल फिलहाल में हमने इसमें थोड़े परिवर्तन किए हैं, वो परिवर्तन ये किए कि उनको बिल्कुल खेल से जोड़ने की कोशिश की है, कला से जोड़ने की कोशिश की है।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो अगर बच्चे को सेल्फ अवेयरनेस के बारे में बताना है तो ऐसा नहीं कि आप, हम गए और हमने उनको लेक्चर मोड में बता दिया कि क्या है क्या नहीं है और आपने ये चार नियम सुने और आप अपने आप को सेल्फ अवेयर कर लें। उससे बेहतर हम लोगों ने ये किया कि हम उसमें खेल के माध्यम से, कला के माध्यम से, कविताओं के माध्यम से और बच्चे अपने आप को सेल्फ अवेयर हो पाएँ।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और इसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा होता है।
हुँ, हुँ।
बहुत बड़ा फ़ायदा क्या होता है कि बच्चे अपने आप को जब जान जाते हैं और अपनी परिस्थितियाँ पहचान जाते हैं तो उस दौरान जो वो फैसला लेते हैं वो बहुत सटीक फैसला होता है।
हुँ, हुँ।
और हमें लगता है कि हम छोटे बच्चे फैसला नहीं ले पाएंगे, हमें लगता है कि जो नौवीं क्लास में बच्चे पढ़ते हैं या दसवीं क्लास में बच्चे पढ़ते हैं या फिर बहरहाल नौवीं दसवीं की बात कर रहे हैं हम, पाँचवीं छठी के बच्चे बहुत बड़ा फैसला नहीं ले पाते, बट अपनी जीवन के लिए बहुत बड़ा फैसला लेते हैं वो।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ।
बहुत बड़ा फैसला लेते हैं। तो वो वो उन फैसलों छोटे छोटे फैसले जो होते हैं उनकी ज़िंदगी के लिए बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो ये लाइफ स्किल्स एजुकेशन उसमें बहुत मदद करता है। अभी हम लोगों ने लाइफ स्किल्स एजुकेशन में फाइनेंशियल एजुकेशन को ऐड किया है।
हुँ, हुँ, हुँ।
बच्चों को बैंकिंग सिस्टम से जोड़ने की कोशिश की है, जो सरकार ने भी कहा है कि फाइनेंशियल इंक्लूजन होना चाहिए, तो हम उस इंक्लूजन को बच्चों के स्तर पर लेकर आ रहे हैं।
हुँ।
बच्चे प्रॉपर बैंकिंग सिस्टम को जानने की कोशिश करते हैं। एक संस्था है बटरफ्लाइज नाम की, उनके साथ मिलकर हम लोगों ने प्रॉपर बाल विकास खजाना चलाते हैं। इस खजाने के अंदर बच्चे पैसे की बचत करने सीखते हैं, छोटी छोटी बचत करना, एक रुपये, दो रुपये, दस रुपये जब बचत करते हैं और वो अपने जीवन का एक लक्ष्य रखते हैं कि मुझे दसवीं के बाद जो है कंप्यूटर एजुकेशन करना है, मुझे दसवीं के बाद सिलाई सीखना है, मुझे दसवीं के बाद किसी बड़े कॉलेज में पढ़ने जाना है और उसके लिए मुझे कितना खर्च लगेगा।
हुँ, हुँ। बिल्कुल, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो बच्चे जब कई बार बच्चे पूरा नहीं कर पाते हैं, पर वो एक ललक और एक जो फैसला उन्होंने लिया कि मैं अपने हर एक दे दो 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 रुपये बचाकर अपने लिए एक दस हज़ार की रकम तय करूँगा और उस तय में मैं वहाँ पढ़ने के लिए जाऊँगा। तो जब ये बच्चा बचपन से फैसला लेने लगता है तो बहुत सारी चीज़ों को छोड़ता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
उदाहरण के तौर पे नशा छोड़ता है, उदाहरण के तौर पे वो अपने टाइम का सही इस्तेमाल करना शुरू करता है।
हुँ।
तो ये लाइफ स्किल्स एजुकेशन इस पर इस प्रकार से लोगों की, बच्चों की खासकर मदद कर रहा है, जहाँ पर हम देख रहे हैं।
बिल्कुल, ये एक बहुत ही अहम बात आपने कही कि जो डिसीज़न मेकिंग स्किल्स है क्योंकि बच्चे जैसे बड़े होते जा रहे हैं ना वो क्योंकि आपने कभी वो पावर हाथ में लिया नहीं है। कॉलेज टाइम में आके इनफैक्ट उसके बाद भी एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है कि डिसीज़न ले ले नहीं पा रहे अपने लिए। तो अगर आप शुरू से उनको ये चीज़ें सिखा रहे हैं तो उनको पता है कि कहाँ पे अपना इंटरेस्ट है और क्या कुछ सही हो सकता है, बिल्कुल। उम, अगर हम अ, यूएन की तरफ से जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात करें तो 17 एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स लेके चल रहे हैं, जिसमें से 4 ऐसे गोल्स हैं जिस पर आप लोग भी काम कर रहे हैं।
बिल्कुल।
क्या वो मुख्य 4 गोल्स हैं और क्या एम है आपका ये खासकर अगर हमारे राज्य को लेकर बात करें तो?
तो चार जो मुख्य, चार जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, उसमें जो सबसे मुख्य जिस पर हम लोग आ, काम कर रहे हैं, इसके बारे में बात कर रहे हैं अभी थोड़ी बहुत देर से बात करें, जो क्वालिटी एजुकेशन है।
हुँ, हुँ। जी, बिल्कुल।
कैसे बच्चों को जो शिक्षा मिल रही है वो उसमें गुणवत्ता आ पाए, कैसे बच्चे ये वो शिक्षा प्राप्त कर पाएँ जो 21वीं सदी के में आज उनको ज़रूरत महसूस होती है, उसका बहुत सारी समस्याओं का जवाब बन पाए, ऐसी शिक्षा।
हुँ, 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 हुँ।
एक तो पहला चीज़ ये है। दूसरा है पॉवर्टी एलिमिनेशन पर। अभी अगर शिक्षा प्रॉपर रहेगी, हमारा ये मानना है कि अगर आप जो सस्टेन चेंज है, अगर आप एक ऐसी बदलाव की बात करें जो अपने आप में बहुत लंबे समय तक रह पाएगी, वो सस्टेन चेंज जो है शिक्षा से आ सकती है।
हुँ।
तो पॉवर्टी एलिमिनेशन की बात है। तीसरी जो हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट में देखते हैं वो है जेंडर इक्वलिटी।
हुँ।
जेंडर इक्वलिटी हर माध्यम से, लड़कियों के लिए भी और लड़कों के लिए भी।
हुँ, हुँ।
हमारी बहुत सारी जो स्टडीज़ आई हैं, आप आप देखेंगे बहुत सारी स्टडीज़ में तो ऐसा नहीं है कि जेंडर इनइक्वलिटी जो है लड़कियां ही फेस करती, बचपन में अगर हम बात करें लड़के भी फेस करते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
सेक्सुअल जो वायलेंस होता है वो हैरासमेंट लड़के भी फेस करते हैं, लड़कियां भी फेस करते हैं।
बिल्कुल, हुँ।
तो ट्रू इंडिकेटिव ऑफ जो हम कहते हैं सच सही मायने में जेंडर इक्वलिटी को बढ़ावा देने की कोशिश करने की।
हुँ, हुँ।
और जो लास्ट है वो पॉवर्टी के बाद ना जीरो हंगर बताया मैंने, वो ये है कि किस तरह से हम लोग झारखंड जैसे देश में इस पर काम कर सकते हैं।
हाँ, हाँ। हुँ। बिल्कुल। अ, ख़ास तौर से पॉवर्टी एक बहुत बड़ा हमारे लिए समस्या भी है हमारे राज्य में अगर बाकी राज्यों से कंपेयर करें तो। अम, ए आपने अ, चाइल्ड मैरिज को लेकर भी अ, इसके आपने काफ़ी कैंपेन्स चलाए हैं, काफ़ी प्रोग्राम्स चल रहे हैं। बीते वर्ष एक फ़ैसला आया जिसमें लड़कियों की जो उम्र है शादी की वो 18 से बढ़ाकर 21 कर दी गई। तो चाइल्ड मैरिज को स्टॉप करने में ये जो डिसीज़न है वो किस तरीके से मदद करेगी? और उसके साथ ही अ, हायर एजुकेशन जो है, क्या इस फ़ैसले से कहीं न कहीं लड़कियों को ये मौका मिलेगा कि जो हायर एजुकेशन है वो फ़िनिश कर पाएँ?
देखिए, इस फैसले से हायर एजुकेशन पे कितना मौका मदद मिलेगा ये कहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि आपने चाइल्ड मैरिज की जो एज है 18 से 21 की है, और वो जो 18 से 21 होना था उसके लिए जो आपको प्रिवेंटिव मेजर्स लेने चाहिए थे वो जब तक आप सही तरीके से नहीं लेंगे तो लड़कियों की और लड़कों की दोनों की जो शिक्षा में आगे की बात हो रही है वो मुश्किल होगी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ।
ये बहुत क्लियर है इसमें। और दूसरी चीज़ क्या है कि जो आपने सवाल किया कि 18 से 21 होना ये सही है या गलत है, तो ये अभी तो इस पर हमें बहुत विचार करना देखना पड़ेगा अभी, क्योंकि जो 18 है वो बायोलॉजिकल, सोशियोलॉजिकल हर हर पर्सपेक्टिव से इसको ध्यान में रख के किया गया है।
हुँ, हुँ।
और 21 जो हम लोग अभी कर रहे हैं इसके लिए बहुत सारे डिबेट चल रही हैं कि इनको 18 का वापस कर देना चाहिए, लेकिन बहरहाल मेरा ये मानना है कि ये बहुत ज़्यादा आगे आपको तभी फ़ायदा हो पाएगा जब आप इस पर इसके प्रिवेंटिव मेजर्स सही से ले पाएंगे। अगर आप 18 से 21 कर रहे हैं तो उस दौरान खासकर लड़कियों के लिए शिक्षा को लेकर आप क्या नए स्टेप्स लेके आ रहे हैं, नए पॉलिसीज़ लेकर आ रहे हैं, उसमें कितना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं सरकार के तरफ से भी और समाज के तरफ से भी और बाजार के तरफ से भी।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
ये तीन जो अलग अलग अहम जो पिलर्स हैं हमारे हमारे स्ट्रक्चर के, ये तीनों जब मिलकर एक साथ इन इस पॉलिसी गैप पर काम करेंगे तभी जाके आपको जो आपका जो कहना है कि लड़कियों को शिक्षा में, उच्च शिक्षा में जगह मिल पाएगी, प्रॉपर जगह मिल पाएगी, वो तभी हो पाएगा।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ। हाँ, तो कहीं न कहीं कि इस हमने बस एक एरिया को टच कर लिया है, लेकिन ज़रूरी है कि हम पूरे एरियाज़ पे कहीं न कहीं कुछ ना कुछ एफर्ट्स डालें।
बिल्कुल, इसमें एक चीज़ बस मैं ऐड करना चाहूँ, क्योंकि बाल विवाह जैसी जो मुद्दा है या बच्चा, ये हम लोगों को, हम सभी को समझना होगा कि बच्चा जो है वो मतलब इसको कहे कि आइसोलेशन में तो होता नहीं है, है ना।
हुँ, हुँ। हुँ।
कोई भी बच्चा आइसोलेशन, अगर किस इस जगह पे कोई बच्चा है तो ज़्यादातर उन बच्चों के, अगर हम स्ट्रीट चिल्ड्रन और ऑर्फन चिल्ड्रन की बात थोड़ी देर के लिए ये करते हैं, ऑर्फन चिल्ड्रन की बात अगर हम थोड़ी देर के लिए करते हैं, तो ज़्यादातर बच्चे जो हैं वो परिवार के साथ तो आते ही हैं।
हुँ, हुँ।
तो हम अगर बाल विवाह की बात कर रहे हैं और हम बाल विवाह पर बच्चों के लिए नियम लेकर आ रहे हैं और परिवार के लिए कुछ नहीं लेकर आ रहे हैं, परिवार के लिए भी कुछ लेकर आना पड़ेगा।
हुँ।
बाल मजदूर पर अगर आपने कुछ कहा है तो और परिवार के लिए कुछ नहीं है, परिवार को आप एम्पावर नहीं कर रहे हैं, परिवार को आप एजुकेट नहीं कर रहे हैं, उनकी सशक्तिकरण नहीं कर रहे हैं, उनके लिए कुछ नहीं कर रहे हैं, तो फिर वो बाल मजदूरी तो हो रहती रहेगी, क्योंकि परिवार और बच्चा एक दूसरे से बहुत अलग नहीं है, एक दूसरे से अछूते नहीं है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ, हुँ। कि बच्चों के लिए लाना तो फैमिली में भी कुछ आपको लाना है कि क्यों कहीं न कहीं डिसीज़न उन्हीं का हो जाता है जब हम चाइल्ड मैरिज की बात कर रहे हैं तो।
बिल्कुल।
अम, जैसा कि हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि जो हमारा राज्य है कहीं न कहीं बच्चों से संबंधित जो सोशल इश्यूज़ हैं, उसका एक ब्रीडिंग ग्राउंड भी आप इसको कह सकते हैं, फिर चाइल्ड लेबर, चाइल्ड मैरिज हो गया।
क्या कुछ ऐसी वजह है कि इतने सालों के बाद भी हंगर की अगर हम बात करें, तो अगर हम इंडेक्स देखेंगे नीति आयोग की, तो हमारा राज्य सबसे बिलो है अ, हंगर की बात करें तो पॉवर्टी में शायद लास्ट या सेकंड लास्ट है।
सेकंड लास्ट
अ, जी, तो क्या कुछ वजह है कि इतने सालों बाद भी हमारे राज्य के लिए ये कितना बड़ा चैलेंज बना हुआ है ये सारे इश्यूज़?
तो मैं चैलेंज तो पॉलिसी लेवल पे भी कुछ चैलेंजेस हैं, पर मुझे लगता है कि पॉलिसी लेवल से ज़्यादा बड़ा जो चैलेंज है वो इम्प्लीमेंटेशन लेवल पर है।
हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
जो कई सारी चीज़ें हैं, आप जो मतलब पॉवर्टी एलिमिनेशन को लेकर है या फिर आप हंगर को लेकर बात करें या फिर हंगर में अगर आप देखें तो बहुत सारी चीज़ें चलती, तो जो जिसके इम्प्लीमेंटेशन है ग्रास रूट लेवल पे पहुंचने की, वो बहुत बड़ा चैलेंज रहा है।
हुँ, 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 हुँ।
अब इसके इसके क्या और आयाम हो सकते हैं, इस पर बहुत चर्चा हो सकती है, लेकिन जो अगर हम बात करें सीधे तौर पे कि जो पॉलिसीज़ हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन ग्रास रूट लेवल तक होनी चाहिए, जहाँ तक जो सुदूर गांव है वहाँ तक होना चाहिए, जहाँ पर एक्चुअल में आपकी आपको लगता है कि पॉवर्टी है, वहाँ तक पॉलिसीज़ पहुँच नहीं पा रही है, वहाँ तक हमारे जो लोग हैं वो पहुँच नहीं पा रहे हैं, चाहे वो सामाजिक कार्यकर्ता हो, चाहे वो सरकार हो और चाहे वो बाज़ार हो, ये ये पहुँच नहीं पा रहे हैं।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
सरफेस लेवल पर अगर आप देखें, कोरोना में भी बहुत ये बात लोगों ने बहुत उठाई इस बात में कि जब भी फ़ूड डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है, वो फूड डिस्ट्रीब्यूशन बिल्कुल कंफर्टेबल जगह पे हो रही है, जहाँ तक गाड़ियाँ जा सकती हैं वहीं पर हो रही हैं, जहाँ गाड़ियाँ नहीं जा पा रही हैं वहाँ के लोगों का तो खाना कैसे पहुँचेगा, ये अपने आप में एक सवाल।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, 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 हुँ।
तो लोगों को वहाँ तक जाने की कोशिश करनी पड़ेगी, जहाँ शिक्षा नहीं पहुँच पाई है सामाजिक संस्थाओं को वहाँ तक जाने की ज़रूरत पड़ेगी, सरकार को वहाँ तक जाने की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये सबसे बड़ा गैप हमारे यहाँ है। दूसरी गैप है जो कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, ये जो सारे मुद्दे जो आप कह रहे हैं जिसको आप ठीक करना चाहते हैं शिक्षा से लेके पॉवर्टी एलिमिनेशन में, इसमें समाज का बहुत बड़ा रोल है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
हम सम, जैसा कि हमने कहा ना, बच्चे के लिए आप परिवार को आइसोलेशन में नहीं रख सकते हैं, तो इसी तरह से इन सब चीज़ों में भी समाज को आइसोलेशन में नहीं रखा जा सकता है।
बिल्कुल। हुँ।
समाज की प्रॉपर भागीदारी नहीं हो पाई है।
हुँ, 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 हुँ।
अगर आप देखें हमारे यहाँ लोकल डेमोक्रेसी जो है वो बहुत वीक है। लोकल डेमोक्रेसी कहने का मतलब क्या है, हमारे यहाँ जो ग्राम सभाएँ होती हैं कल्चरली बहुत स्ट्रांग हैं, लेकिन इंस्टीट्यूशनली बहुत वीक है।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
उनको मजबूत करने की ज़रूरत है। आप जब तक उनको मजबूत नहीं करेंगे, ग्रास रूट लेवल तक आपकी पॉलिसीज़ नहीं पहुंचेंगी, इंप्लीमेंटेशन नहीं होगा, और इंप्लीमेंटेशन नहीं होगा तो जो गैप आप आज देख रही हैं वो बढ़ेगा, घटेगा नहीं।
बिल्कुल, क्योंकि कहीं न कहीं देखा जाए तो ये सारी चीज़ें इंटरकनेक्टेड है। आप एजुकेशन की बात कर रहे हैं, लेकिन अगर अम, हंगर आपके पास इश्यू है और पॉवर्टी इश्यू है, तो ज़ाहिर-सी बात है कि वो जो बच्चा है वो अपनी प्रायोरिटी अ, फूड को प्रायोरिटी देगा ओवर एजुकेशन।
बिल्कुल।
अ, ए और शायद ये ये भी एक वजह है कि चाइल्ड लेबर इतनी बड़ी इश्यू है हमारे राज्य में, क्योंकि उनके पास ऑप्शंस नहीं है। इसके एक आपका कार्यक्रम है जिसके बारे में आप थोड़ा बता रहे थे युवा के बारे में, और इसमें जो मेन आपका एक ऑब्जेक्टिव है कि सोसाइटी को वापस कुछ देना है, क्योंकि अभी के टाइम में बहुत ज़रूरी हो गया है कि हम अपनी लाइफ के बा अपना तो चलो जीवन है ही, लेकिन समाज को कुछ वापस दें। किस तरीके से आप बच्चों को इसमें शेप करते हैं?
सो, युवा में हम जो है, युवा नाम से ही आपको लगेगा कि यूथ के लिए है, युवक जो हमारे समाज में जो युवक है उनके लिए है।
हुँ, हुँ।
तो हम लोग अलग-अलग जगहों पर जहाँ पर हमें यूथ मिल सकते हैं, कॉलेजेस हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, वहाँ जाते हैं और वहाँ जाकर हम युवाओं को बताने की कोशिश करते हैं कि एक युवक समाज में क्या बदलाव ला सकता है।
हुँ, हुँ।
देखिए, बहुत एनर्जी होती है और पहली बात जो आपने शुरुआत में भी कहा था कि भरोसा करना पड़ेगा, विश्वास करना पड़ेगा, तो हमें ना युवाओं पर भी विश्वास करने की ज़रूरत है कि युवा जो है वो अपनी परेशानी समझेंगे और उसमें बदलाव करने के लिए योगदान करेंगे।
बिल्कुल। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल।
एक प्रॉपर प्लेटफॉर्म क्रिएट करने की कोशिश करनी पड़ेगी। तो हम ये काम करते हैं, हम जाते हैं गाँव में, कॉलेजेस में और लोगों को बताते हैं कि आप, आपके पास ये प्लेटफॉर्म है, आप अपने समाज के लिए अगर दिन का एक घंटा भी है आप देते हैं तो बहुत होता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अगर आप समझे कि एक ग्रेजुएशन में पढ़ने वाला युवक अगर तीन सौ पैंसठ घंटे, I am not सेइंग कि पूरा साल दे दे, पूरा दिन दे दे, सिर्फ एक घंटे अपने घर के आसपास किसी जगह पर जाके किसी प्रकार का एक सामाजिक कार्य में कंट्रीब्यूट करता है तो आपके पास बहुत बड़ी बड़ी समस्याओं का अगले कुछ सालों में इलाज हो पाएगा।
हुँ। हुँ, 1 साल में, बिल्कुल। हुँ, हुँ।
बहुत इसको लेकर हम लोगों ने एक छोटी सी शुरुआत ये की है कि टीच फॉर इंडिया एक्स के साथ मिलकर हम लोगों ने एक फेलोशिप डिज़ाइन किया है, जिसमें हम ग्रास रूट लेवल पर युवाओं को लीडर के रूप में तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा। हुँ, हुँ।
जो दो साल की जर्नी होगी, उस दो साल की जर्नी में वो शिक्षा, स्वास्थ्य और समाज की बहुत सारी चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे और उसको हैंड्स ऑन प्रैक्टिस करेंगे और अपनी लीडरशिप डेवलप करेंगे ताकि दो साल के बाद वो उन मुद्दों पर खुद काम कर पाएँ।
हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल। अम, एक तो हम चाहेंगे कि जैसा ये तो आपकी करंट प्रोग्राम्स है जो चल रहे हैं, अगर हम फ्यूचर की बात करें भविष्य में, तो क्या कुछ ऐसे मुख्य प्रोग्राम्स हैं या कुछ आपके इन विज़न जो है फ्यूचर को लेकर वो क्या है?
तो मैं बता रहा था, इसका जवाब मैंने इसके पहले थोड़ी सा दिया, उसको मैं कंटिन्यू कर लूँगा। तो वो ये है कि जो हम लोग, हमें ये लगता है कि जो समाज में जो ये सारी बुराइयां हैं या फिर ये सारी जो परेशानियां हैं, इसको सॉल्व करने के लिए बहुत बड़े लेवल पे कैडर्स की ज़रूरत है, बहुत बड़े लेवल पे लीडर्स की ज़रूरत है और ग्रास रूट लीडर्स की, ऐसे लीडर्स जो अपने कम्युनिटी को पहचानते हों और अपने आप को तैयार कर सकें कि उसको सॉल्व करने के लिए।
हुँ, हुँ, बिल्कुल। हुँ।
तो हम लोगों ने युवा को और स्ट्रेंथन करने की कोशिश की है, फेलोशिप हम लोगों ने शुरू किया है जिसपे हम प्लान कर रहे हैं कि आगे आने वाले समय में हर गांव के लेवल पर हम गांव या कम्युनिटी के लेवल पे फेलोज़ को, युवाओं को बुलाएं, वो दो साल के लिए चीज़ों को समझें और उस पर सॉल्व करने के लिए खुद हैंड्स ऑन प्रैक्टिस करें और हैंड्स ऑन चीज़ों को लेकर आगे जाएं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
आगे की हमारा टारगेट ये है कि हम लोग ये सोच रहे हैं कि किस प्रकार से हम लोग जो अलग-अलग जगहों पे विद्यालय में क्वालिटी एजुकेशन में टीचर्स के साथ मिलकर, बच्चों के साथ मिलकर हम लोग कुछ और कर पाएँ और लाइफ स्किल्स एजुकेशन जो कि अभी आज के समय में स्पोर्ट्स के साथ जोड़कर हम लोग करने की कोशिश कर रहे हैं, उस पर हम लोग आगे काम करने की कोशिश करेंगे।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। अम, यहाँ पर जब हम कहते हैं कि लोगों की समाज का भी जुड़ना बहुत ज़रूरी है, सबको एक प्लेटफ़ॉर्म पे लाएँ, तो वहाँ फिर अ, अवेयरनेस का एक बहुत बड़ा रोल हो जाता है कि लोग जितने जागरूक रहेंगे, उतना वो एफर्ट्स डाल सकते हैं। तो जागरूकता का का किस तरीके से प्रोग्राम्स चल रहा है, लोगों को जागरूक किस तरीके से किया जा रहा है?
तो लोगों को जागरूक करने के लिए और सेंसिटाइज करने के लिए हमारे पास जो हमारा सारा प्रोग्राम है, तो एक तो ये है कि हम हम कोई भी प्रोग्राम डिज़ाइन नहीं करते हैं जिसमें सेंसिटाइजेशन और अवेयरनेस नहीं है, क्योंकि लोगों की भागीदारी तभी हो पाएगी जब आप लोगों को उनके बारे में बताएँगे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
उदाहरण के तौर पे अगर हम देखें कि हमारे जैसे सारे विद्यालयों में विद्यालय प्रबंधक समिति होती है, हर विद्यालय में होता है, झारखंड में या भारत में किसी भी विद्यालय में जाए वहाँ पर आपको मिलेगा।
हम्म, हम्म। हम्म,
उसमें जो लोग होते हैं वो कौन होते हैं? वो माता पिता होते हैं। माता पिता कहने का मतलब क्या है कि उनके बच्चे उसी विद्यालय में पढ़ते हैं।
हम्म, हम्म।
और ये जो विद्यालय प्रबंधक समिति होती है, ये विद्यालय में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा को इंश्योर करने के लिए सबसे माइक्रो यूनिट है कम्युनिटी लेवल पे।
हम्म, हम्म।
तो हम इनको सेंसिटाइज करने की कोशिश करते हैं। डिसेबिलिटी पर बात कर लें, या हमारे पास ऐसे बहुत सारे परिवार वाले आते हैं, बच्चे आते हैं जिन जो किसी प्रकार से स्पेशली एबल्ड होते हैं, तो अभी लोगों को पता नहीं होता है कि ये सर्टिफिकेट्स कहाँ से बनेंगे और एक सर्टिफिकेट बन जाए तो क्या-क्या हो सकता है उस बच्चे के लिए, उसको कैसे एजुकेशन मिल सकती है, क्या सरकार के क्या पॉलिसीज़ हैं, सरकार के क्या स्कीम्स चल रहे हैं, और नहीं भी तो आपके प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में क्या-क्या सपोर्ट क्रिएट हो सकते हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ों तो अवेयरनेस हो जाने से बहुत सारी चीज़ें सॉल्व हो जाती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। मतलब हाँ, कि हर स्तर पर आप बच्चों को भी, उनकी फैमिलीज़ को भी, भी अवेयर किया जा रहा है कि क्या हो रहा है और किस तरीके से वो भी अपना कुछ कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
चंदन जी, आप आए, आपने अपने प्रोग्राम के बारे में, अपने इनिशिएटिव्स के बारे में इतनी अहम जानकारियाँ हमें दी और एक तो बहुत ज़्यादा कॉन्ग्रेचुलेशंस जिस फील्ड पर आप काम कर रहे हो, जिस तरीके से बच्चों तक, आप हर स्तर के बच्चों तक क्वालिटी एजुकेशन पहुँचा रहे हैं।
Thank you.
इसी के साथ हमें भी दीजिए इजाज़त। नमस्कार।